ये cushion बनाने के लिए मैंने दो स्ट्रिप ली है, जिसका मेजरमेंट 17 इंच और यहाँ से ये भी इसका 17 इंच है और इसकी जो विथ है यहाँ से ये 6.5 इंच की है, यानी दोनों स्ट्रिप हमारी बराबर है। उसके बाद दोनों साइज़ की मैंने यहाँ पर लाइनिंग का यूज़ कर रही हूँ ताकि जिससे हमारे जो स्टिच है वो इनविजिबल हो जाए, इसलिए मैं लाइनिंग का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो इस लाइनिंग को स्किप भी कर सकते हो। इस प्रिंटेड फैब्रिक के से ये मैंने प्लेन फैब्रिक लिया है, ये ग्रीन कलर का, इसलिए मैं ग्रीन प्लेन फैब्रिक लिया है। एक प्रिंटेड है और एक प्लेन फैब्रिक है। इसका जो मेजरमेंट है यहाँ से 5.5 इंच है और ये इसकी लेंथ से डबल है, यानी टोटल ये 34 इंच का है। उसके बाद मैंने ये इसके साइज़ का ये लाइनिंग यूज़ की है, लेंथ इसके हाफ है यानी 17 इंच की है। और यहाँ पर इस पर मैं यहाँ पर प्लीट्स डालूंगी, यहाँ पर ऊपर की साइड इस तरीके से मैं प्लीट्स डालते हुए पूरे प्लीट्स डालूंगी और नीचे की साइड से भी मैं सेम प्लीट्स डालते हुए यहाँ पर इसको स्टिच कर लूँगी। देखिए मैंने यहाँ पर ये प्लीट्स डाल लिए हैं, प्लीट्स डाल के मैंने इसको सेट कर लिया है। इसके बाद हमें जो हमने लाइनिंग यूज़ की थी 17 बाई 6.5 इंच की, उसके ऊपर हमें इस पीस को रखना है। उसके बाद हमें प्रिंटेड पीस को रखना है और यहाँ से इसको स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद हमें दूसरा वाला लाइनिंग पीस लेना है। उस लाइनिंग वाले पीस को दूसरी वाले साइड से प्रिंटेड पीस को रखना है और उसके ऊपर हमें प्रिंटेड पीस को इस तरीके से उल्टा रखते हुए यहाँ पर स्टिच कर लेना है। इस तरीके से ये वाला पार्ट हमारा नीचे के साइड से खुल जाएगा। देखिए यहाँ से स्टिच किया, ये इस तरीके से हमारा ये ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद यहाँ से हम इसको अपर स्टिच कर लेंगे और बाकी यहाँ से तीनों तरफ से हम इसको स्टिच भी कर लेंगे। अब उसके साइज़ के लिए हमने यहाँ से 17 इंच है और जो इसकी ये मैंने दूसरा फैब्रिक लिया यहाँ से 17 इंच है और यहाँ से है जो ये 15 इंच का है, क्योंकि हमें पीछे के पार्ट के लिए फैब्रिक चाहिए। और इस तरीके से मैं लेंथ की साइड से इस तरीके से इसको डबल फोल्ड कर लूँगी। और एक फैब्रिक और लिया है जो यहाँ से ये 17 इंच का है और यहाँ से जो इसकी लेंथ है ये यहाँ पर ये 7 इंच की है। इस तरीके से इसको भी लेंथ की साइड से मैं इस तरीके से डबल फोल्ड कर लूँगी। देखिए मैंने यहाँ पर ये डबल फोल्ड कर लिया है। डबल फोल्ड करने के बाद हमारा जो ये आगे से जो फ्रंट पीस तैयार किया था उस पीस को लेना है और एक्स्ट्रा पार्ट जो भी हमारा लाइनिंग का है उसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद हमने जो ये फैब्रिक लिया था इस फैब्रिक को इसके ऊपर रखेंगे और जो छोटा फैब्रिक लिया था उसको उसके ऊपर इस तरीके से सेट करते हुए हम इसको चारों तरफ से इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए एक तरी-, एक दूसरे के ऊपर रखा और चारों तरफ से मैं इसको स्टिच कर लूँगी। ये स्टिच करने के बाद मैं इसको सीधा कर लेती हूँ। देखिए सीधा होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। कितना प्यारा cushion cover बना है। मैं आपको cushion डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए cushion बन के हमारा रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you for watching.